And welcome back students to my YouTube channel. तो जैसे कि मैंने बताया था सीएमसी वेलोर के यहाँ पर BscNursing के एप्लीकेशन फॉर्म निकल चुके हैं, रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है 2021 से रिगार्डिंग। तो वीडियो में वही बात करने वाले हैं रिगार्डिंग क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज के बारे में बात करेंगे, इसके रिगार्डिंग कि कब यहाँ पर एग्जाम होने वाला है, लास्ट डेट क्या यहाँ पर रहने वाली है, तो सब कुछ हम यहाँ पर जो है बात करने वाले हैं। तो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर वीडियो रहने वाली है। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे BscNursing कोर्स के बारे में, कॉलेज ऑफ नर्सिंग में सीएमसी वेलोर में यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे क्या एडमिशन यहाँ पर होने वाला है, तो एसेंशियल जो भी डिटेल्स है वो सभी की सभी डिटेल्स मैं यहाँ पर बता दूंगी। अलॉन्ग विद that ये भी बता दूंगी कि तुम्हें जो है कैसे यहाँ पर फिल करना है एप्लीकेशन फॉर्म जो होगा, सिर्फ ऑनलाइन ही तुम फिल कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म 27 को स्टार्ट हो चुके थे और मैंने तुम्हें जो है बता भी दिया था वीडियो के थ्रू कि एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं लास्ट डेट कब यहाँ पर रहने वाली है। तो 15 जून यहाँ पर जो है लास्ट डेट रहने वाली, 15 जून तक जो है अप्लाई कर सकते हो। और जो डॉक्यूमेंट्स तुम्हें जो अपलोड करने होंगे वो 22 तक करने होंगे, 22 तक जो होगा लास्ट डेट रहने वाली है of supporting documents. Last date of receipt जब आएगी, जो होगी रिसिप्ट होगी of migration form of the minority network organisation, उसकी जो है वो होगी लास्ट डेट, वो छः को यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर जून को रहने वाली है, सॉरी जूल सिक्स जुलाई को रहने वाली, सॉरी। एंट्रेंस एग्जाम जो रहेगा वो टेन अगस्त को अपना रहने वाला है। एंड यहाँ पर अनाउंसमेंट हो जाएगी, रिजल्ट जो आ जाएगा वो एटीन अगस्त को यहाँ पर अनाउंस हो जाएगा। और यहाँ पर इंटरव्यू वगैरह एंड मेडिकल एग्जामिनेशन जो रहेगा वो थर्टी को यहाँ पर रहने वाला, थर्टी सेप्टेम्बर को एंड वन अक्टूबर को यहाँ पर रखा गया है। फाइनल जो सिलेक्शन रिजल्ट होगा वो यहाँ पर फाइव ने यहाँ पर अक्टूबर का रखा गया कि फाइव अक्टूबर के तक होगा। एंड ये यहाँ पर कंप्लीट अपना जो लाइक मैं बोलूँ कि शेड्यूल है वो ये रहने वाला है। तो इंपॉर्टेंट थिंग्स यहाँ पर हैं कि अभी जो है तुम्हें एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देना है एंड जो है यहाँ पर लास्ट डेट का तुम्हें ध्यान रखना है। वैसे भी मैं तुम्हें जो है रिमाइंडर करवाती रहूँगी, तुम्हें अपडेटेड रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं। अलॉन्ग विद that इस वीडियो में मैं दिखाऊंगी तुम्हें सैंपल क्वेश्चन की कैसे क्वेश्चन यहाँ पर सीएमसी वेलोर में इस बार पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर कोर्स के बारे में बात करें, एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो 17 ईयर की एज होनी चाहिए मैक्स, यहाँ पर मिनिमम 17 ईयर की एज होनी चाहिए। एंड यहाँ पर maximum age limit 30 and 35 years की रखी गई है, जो कि है एससी और एसटी की। जनरल की हमेशा 25 ही रहती है, बाकी जनरल की यहाँ पर मेंशन नहीं कर रखी, बट 25 ईयर्स यहाँ पर रहती है।
तो बात करेंगे अदर यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के रिगार्डिंग तो कैंडिडेट ने पास किए होने चाहिए सभी एग्जाम हायर एजुकेशन उसने पास की होनी चाहिए, ठीक है, by the Andhra Pradesh state board और एनी इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन किए होने चाहिए और किसी से भी हो सकती हैं। और यहाँ पर प्लस टू जो होगी वो यहाँ पर कंसिडर होगी। एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर एजुकेशनल एलिजिबिलिटी के बारे में कि क्या क्या यहाँ पर तुम्हें पढ़ाई में क्या क्या तुमने किया हुआ होना चाहिए। तो इंडिया के तुम नेशनलिस्ट होने चाहिए, इंडिया से तुम बिलोंग करने होनी चाहिए और यहाँ पर क्वालिफाइंग एग्जाम पास करना होगा after period of twelve year in the subject of physics, chemistry, biology and English equivalently obtain किए होने चाहिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स यहाँ पर। एंड जो भी बोर्ड रहेगा तुम्हारा, किसी भी बोर्ड से तुम हो सकते हो, रिकॉग्नाइज बोर्ड से तुम्हें होना चाहिए कि ये होना चाहिए कि ये एक रिकॉग्नाइज बोर्ड है, उसी बोर्ड से तुम्हें जो है लाइक पास हुआ होना चाहिए। स्टेट बोर्ड से हो सकता है, सीबीएसई वगैरह से भी चलेगा, तो रिकॉग्नाइज बोर्ड से तुम होने चाहिए। फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन दे दिया जाएगा यहाँ पर एससी और एसटी के कोटा के यहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं उनको। तो बात करें नंबर ऑफ सीट के बारे में, तो यहाँ पर सेवन सीट रखी गई है एससी और एसटी से रिगार्डिंग। माइनॉरिटी नेटवर्क के रिगार्डिंग जो यहाँ पर सीट रखी गई वो फोर्टी थ्री सीट्स रखी गई है। ड्यूरेशन जो यहाँ यहाँ पर रहने वाला वो फोर ईयर का यहाँ पर रहने वाला है, फोर ईयर का ड्यूरेशन रहेगा। एंड फीस यहाँ पर रहने वाली बयालीस हज़ार, फोर्टी टू थाउजेंड यहाँ पर फीस रहने वाली है, जो कि एडमिशन ईयर की जो फीस रहने वाले। अदर भी कुछ यहाँ पर जो है चार्जेस लगने वाले। अदर ईयर की जो फीस रहेगी वो फोर्टीन थाउजेंड यहाँ पर रहने वाली। इलेक्ट्रिसिटी के रिगार्डिंग भी यहाँ पर चार हज़ार आठ सौ रुपये लगेंगे। मैस की फीस तीन हज़ार पर मंथ यहाँ पर लगने वाली। बट यहाँ पर जो है एजुकेशन काफ़ी अच्छी कराई जाती है, पढ़ाई काफ़ी अच्छी कराई जाती है। तो मैं बोलूँगी कि तुम्हें जो है इन सभी चीज़ों को साइड करके जो है एक बार जो है इसका एग्ज़ाम देना चाहिए और ज़रूर इसके लिए ट्राई करना चाहिए। काफ़ी अच्छा कॉलेज है, इसके लाइक एमबीबीएस के रिगार्डिंग भी, BscNursing के रिगार्डिंग भी, एंड जो है काफ़ी पुराना लाइक काफ़ी टाइम से ये जो कॉलेज है रन कर रहा है सभी कोर्सेज को। तो बात करेंगे All the nursing students are expected to serve in area of the need within India or for period of two years after the completion of the third course, ठीक है। यहाँ पर जो है ये तो बोल रखा है लाइक क्लिनिकल ड्यूटी, तो वो अभी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो एप्लीकेशन प्रोसेस के यहाँ पर क्या रहने वाले, कैसे तुम्हें यहाँ पर फिल करना होगा, तो सब कुछ मैं तुम्हें बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप। तुम्हें ऑनलाइन ही फिल करना होगा, खुद भी कर सकते हो, कहीं से जाकर भी करवा सकते हो। तो तुम्हें ऑफिशियल वेबसाइट पर जो ले जाना है admission dot C M C Vellore dot A C dot in पर, जो वहाँ पर Last Date होगी उससे पहले ही तुम्हें जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा। पेमेंट भी यहाँ पर करनी होगी। एंड उसके साथ साथ एस सी एस टी के जो भी कैंडिडेट्स होंगे उनको इंग्लिश ट्रांसलेशन वगैरह वगैरह भी यहाँ पर आनी चाहिए, तो वो भी हम देखेंगे। बट उससे पहले जो है यहाँ पर तुम्हें फ़ीस कितनी लगने वाली, आठ सौ फीस लगने वाली, प्लस रजिस्ट्रेशन के पाँच सौ यहाँ पर तुम्हारे जो है चार्जेस वगैरह लग जाएंगे। और एप्लीकेशन फ़ीस जो होगी वो पेड कर सकते हो तुम, कैसे भी कर सकते हो, कोई एक्स्ट्रा कोट को कॉस्ट नहीं लगेगा। तो यहाँ पर जो है तुम्हें Send an original challan to office before the date, वो भी तुम कर सकते हो और ऑनलाइन भी तुम कर सकते हो। फीस क्रेडिट से, डेबिट से, नेट बैंकिंग से, कैसे भी तुम जो है ऑनलाइन फ़ीस कर सकते हो। और यहाँ पर जो है जैसे कि मैंने तुम्हें बता दिया कि यहाँ पर तुम्हें ऑनलाइन ही कर, करना होगा। बिल्कुल ही बेसिक डिटेल्स तुमसे पूछे जाएंगे, नेम, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर वगैरह वगैरह। यहाँ पर जो है तुम्हें सभी डिटेल्स फिल कर देनी चाहिए एंड उसके साथ कर देनी है। और उसके साथ साथ application fees will not be refundable, application fees वापस नहीं दी जाएगी। एक बार तो अगर तुमने फिल कर दिया तो वापस नहीं दी जाएगी बिल्कुल भी यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये हमने देख लिया। उसके साथ साथ अभी हम बात करें तुम्हें फॉर्म, फॉर्म फिल करने से पहले क्या क्या यहाँ पर जो है चीज़ें तुम्हारे पास होनी चाहिए। तो अगर एक इनकम्प्लीट फॉर्म होगा वो रिजेक्ट हो जाएगा, तो तुम्हारे पास सभी थिंग्स होनी चाहिए, लाइक एक ईमेल आईडी होनी चाहिए, एक रनिंग ईमेल आईडी अगर तुम्हारे पास नहीं है तो वो तुम्हारे पास होना चाहिए ताकि तुम्हें तुम्हारे पास मैसेज वगैरह किया जा सके। एंड इसके साथ साथ जो है आईडी और मोबाइल नंबर जो रहेगा वो करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले चीज़ तो चीज़ यही चाहिए। और उसके साथ साथ scan and keep ready a copy of photograph and signature before filling the application form, ठीक है। तुम्हारी अपनी फ़ोटो होनी चाहिए एक अच्छी खासी, और यहाँ पर एक सिग्नेचर भी होना चाहिए, ठीक है। तुम्हारे सिग्नेचर होने चाहिए, वो दो स्कैन फॉर्म में तुम्हें रखने हैं। और उसके साथ साथ जो है वो फ़ोटो कैसी होनी चाहिए वो तुम्हें बता देगा, जो भी तुम्हारे फिल करेगा वो तुम्हें बता देगा। बट मैं तुम्हें बता देती हूँ कि फ़ोटो जो होनी चाहिए वो रिसेंट होनी चाहिए, कलर, कलर वाली होनी चाहिए, ब्लैक एंड वाइट नहीं होनी चाहिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो होनी चाहिए फर्स्ट फैब से लाइक उसके बाद बाद की होनी चाहिए, ये नहीं कि लास्ट ईयर की तुम यहाँ पर अपलोड कर रहे हो, ठीक है। तो सिग्नेचर और फोटो वगैरह दोनों के रिगार्डिंग हमने डिस्कस कर लिया। तो इसके साथ साथ रजिस्ट्रेशन फीस जो होगी तुम्हें पे कर देनी है। एंड उसके साथ साथ जो है तुम्हें यहाँ पर क्या करना है, Last Date जो है तुम्हें उसका ध्यान रखना है। And application form on your form, ठीक है। यहाँ पर तुम्हें एप्लीकेशन जो भी नंबर रहेगा वो तुम्हें नोट करके रखना अपने फॉर्म पर, और यहाँ पर तुम याद भी कर सकते हो, कहीं पर लाइक फ़ोन वगैरह में भी ऐड कर सकते हो, because उसकी जो है हमें आगे नीड होने वाली है, which will be generated only after the payment of the full application form. जब तुम फुल एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लोगे उसके बाद ही ये जनरेट होने वाला है। Application number will be same as if apply for the other UG courses at CMC Vellore, ठीक है। जो अदर यूजी कोर्सेज के लिए तुम अप्लाई करोगे वो एप्लीकेशन जो यहाँ पर नंबर रहेगा वो सेम यहाँ पर रहने वाला। तो इन सभी बातों का तुम्हें ध्यान रख लेना है। एंड इसके साथ साथ जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करो बिल्कुल फाइनल होनी चाहिए, ये नहीं कि मैं बाद में उस इन्फॉर्मेशन में यहाँ पर जो है चेंज करूँगा। सब कुछ तुम्हें करेक्टनेस देख लेना है कि तुम्हारा यहाँ पर जो सभी चीज़ें तुमने फिल की है, अपनी जो डिटेल्स फिल की है वो करेक्ट है या नहीं है। उसके साथ साथ फोटोग्राफ, सिग्नेचर, पेमेंट के रिगार्डिंग तुम्हें सभी यहाँ पर चीज़ें ध्यान रख लेनी। ईमेल आईडी तुम्हारी एक अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर रनिंग ईमेल आईडी तुम्हारी होनी चाहिए, तभी यहाँ पर जो है ये चीज़ें वर्क करने वाली हैं। तो ये सभी बातें हमने डिस्कस कर लिया जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। Last Date के रिगार्डिंग तुम्हें ध्यान रख लेना है एंड, एंड कैसे तुम्हें फिल करना है मैंने तुम्हें बता दिया।
ऑफिशियल वेबसाइट भी हमने यहाँ पर जो है डिस्कस कर ली है। अभी डिस्कस करने वाले हैं सिलेक्शन प्रोसेस के रिगार्डिंग कि क्या यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर रहने वाली है, कैसे क्या यहाँ पर एडमिशन होने वाला है। तो तुम्हें हॉल टिकट इशू करनी होगी, ठीक है। जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे whose application are in order and complete will issue the hall ticket and they will go for थोड़ा कंप्लीट यहाँ पर जो है तुम्हारी पूरी एक यहाँ पर प्रोसेस होने वाली, जिसमें सबसे पहले तुम्हारा एक टेस्ट होगा, computer based test. Step two में जो होगा यहाँ पर स्पेशल टेस्ट होगा to assess the candidate character and aptitude, ठीक है। कैरेक्टर और एप्टीट्यूड के लिए सेकंड यहाँ पर टेस्ट होने वाला है। Interview also be an part of assessment of the stage. Then यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है and all the admission are based on the in merit के बेसिस पर यहाँ पर कंप्लीट एडमिशन होने वाला है। तो ये सभी बातें जो है यहाँ पर होने वाली है। और हॉल टिकट वगैरह तुम्हें जो है कैसे अवेलेबल होगी, तो हॉल टिकट जो होगी तुम्हें डाउनलोड करनी होगी one week before the examination, और ऑफिशियल वेबसाइट जैसे कि मैंने तुम्हें बताया उसी पर जो है तुम्हें अवेलेबल हो जाएगी। तो ये सभी बातें हमने डिस्कस कर ली। देन डिस्कस कर लेते हैं एग्ज़ाम यहाँ पर कहाँ कहाँ पर होने वाला है। तो यहाँ पर जो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा group A and group B courses के लिए एक्सेप्ट एमबीबीएस सभी के लिए यहाँ पर होने वाला है। एंड यहाँ पर जो है इन इन सेंटर पे तुम देख सकते हो ये, ये सेंटर है, यहाँ पर जो है एग्ज़ाम होने वाला है। एंड यहाँ पर क्या क्या पूछा जाएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी यहाँ पर पूछा जाएगा। एप्टीट्यूड असेसमेंट में भी यही तुमसे पूछा जाने वाला है। एंड यहाँ पर जो है ग्रुप बी डिप्लोमा कोर्सेज के लिए physics chemistry biology in addition general ability भी यहाँ पर जो है पूछी जाएगी। तो BscNursing ग्रुप ए में आएगा, तो यहाँ पर जो रहने वाला physics chemistry biology and aptitude assessment में तुमसे पूछा जाने वाला है। तो ये सभी बातें हमने डिस्कस कर ली। इंटरव्यू भी तुम्हारा यहाँ पर होने वाला है। देन यहाँ पर मेरिट लिस्ट लगेगी, देन वेटिंग लिस्ट लगेगी, ठीक है। तुम तुम यहाँ पर और उसके साथ साथ जो है तुम्हें यहाँ पर जो है थोड़ा थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। देन यहाँ पर फाइनल लिस्ट आ जाएगी, तो उसी के बेसिस पर यहाँ पर एडमिशन होगा। तो ये सभी बातें हमने डिस्कस कर ली। एंड नेक्स्ट वीडियो में मैं दिखाऊंगी कि कैसे यहाँ पर क्वेश्चन CMC वेलोर में पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बच गई है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे लगातार अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन।